यहां से रखेंगे 5 इंच यहां से भी हम 5 इंच रखेंगे डबल फोल्ड में इसे लेना है उसके बाद हमें और एक फोल्ड कर लेना है कोनर के साइड से और नीचे के साइड हमें इसे राउंड सेब में सेब दे दीनी है अब हम इसे कट कर लेते हैं इस तरीके से इसे पकड़ेंगे और उसके उपर के साइड से दोनों कपड़े एटेच करते हुए इसे एक सिलाई लगा लेनी है इन साइड भी हम एक सिलाई लगा लेंगे अब हमें इसे साइड पे रख देते हैं उसके बाद हमें एक चोड़े दो इन्च चोड़े पट्टी लेनी है हमारा पट्टी में जोड आएगी तो इसे हम जोड कर लेते हैं अगर आपके पास लंबे पट्टी है तो आप लंबे पट्टी लीजिए इसे हम डबल फोल्ड में फोल्ड करेंगे और एक सिलाई लगा देनी है अच्छी से हाथों के मदद से चाप देते हुए इसे सिलाई लगानी है पुरे पटी में हम इस सेम प्रोसेस से पटी को सिलाई लगा लेते हैं इस पटी को हम तयार कर लिए हैं उसके बाद हमें इसे हलकी से अंदर के साइट फोल्ड करते हुए छोटी छोटी प्लेर्स लगा लेंगे पुरे पटी पे ऐसे ही छोटी छोटी प्लेर्स लगानी है पुरे पटी में ऐसे ही छोटी छोटी प्लेर्स लगा के इसे हम तयार कर लेंगे दिखिए हमारा पटी प्लेर्स वाली पटी बनके तयार अब हम इसे अंदर के साइड हाप इंच फोल्ट करते हुए इसे एक राउंड सेब में हल्की सी राउंड सेब में सिलाई लगा लेनी है ऐसे ही फिनिसिंग के साथ सिलाई करना है इसे पट्टी हमारा लग चुकी है अब इहां से हम कट कर लेते हैं सेम ऐसे ही हम दुसरे साइड में भी पट्टी लगा लेंगे सेम प्रोसेस से लगानी है अच्छी सी फिनिसिंग के साथ इसे लगानी है इसे भी हम कट कर लेंगे इसके बादे हमें इसमें देखी फ्रेंस जो छोटी छोटी फेब्रिक साइड में आ चुकी है उसे हम कट करके फिनिसिंग कर लेते हैं अच्छी से इसके बाद हमने इसमें एक लेज लगाएंगे इसे ही हमें एक लेज लगा लेनी है इसे ही बिठाएंगे और हलकी हातों से अच्छी से खीचना नहीं है बिल्कुल और इसे बिठाते जाएंगे देखे फ्रंस हमारा ये लेज लग चुकी है इसके बाद हमें और एक पट्टी एटच करेंगे सेम ऐसे ही हमें इस पट्टी को भी एटच कर लेनी है इसमें भी हमने लेज लगा लेंगे काफी सिम्पल है एक डिजाइनर लटकन आप जरू ट्राइ करें इसके बाद हम एक डोड़ी लेंगे और इसके कोर्नार पे रखके ऐसे ही दोनों साइट को एक साइट फोल करके इसे हम कोर्नार पे अच्छे सी पक्की सिलाई करेंगे गर्ड देनी है इसके बाद हमें एक नीचे पे गर्ड देके सिलाई करनी है ऐसे ही इस फेबरिक को हम कट कर लेंगे और फोल्ट करेंगे पलट लेनी है ऐसे ही पलट लेनी है देखे फ्रेंस हमारा जो लटकन है डिजाइनर लटकन बनके तयार हो चुकी है अगर आपको एक वीडियो अच्छी लगी है तो आप हमारा वीडियो को लाइक कामेंट एंड सब्सक्राइब जरूर करें ऐसे ही नए नए वीडियो देखने के लिए देखे फ्रेंस इसे आप जब बनाएंगे इसे लहेंगा या फिर ब्लाउज में आप यूज कर पाएंगे इस वीडियो के लाज तक देखने के लिए आप सभी को दिल से धन्यवाद थेंकियो